उड़ते हुए प्लेन में अगर चिड़िया टकरा जाए तो क्या होगा और क्या इससे पूरा प्लेन क्रैश हो जाएगा? चलो जानते हैं। जब प्लेन हवा में उड़ता है तब प्लेन के इंजन का पंखा बाहर की हवा को अंदर खींचता है। आगे इंजन में होता है कंप्रेसर। ये हवा के निकलने के लिए जगह को कम करता जाता है और आगे जब हवा थोड़ी सी जगह से निकल रही होती है तब जेट फ्यूल इस हवा में आग लगा देता है। इससे बहुत ज्यादा फोर्स जनरेट होती है जिससे प्लेन उड़ता रहता है। वैसे तो airports पे शूटर्स होते हैं जो कि गोली मार के चिड़ियाओं को उड़ाते हैं और जरूरत पड़ने पर मारते भी हैं, लेकिन कई बार टेक ऑफ के जस्ट बाद airplane का ये इंजन हवा के साथ चिड़िया को भी खींच लेता है। सबसे पहले airplane का पंखा इस चिड़िया के हजारों टुकड़े कर देता है। आगे जाके टुकड़े फंस जाते हैं कंप्रेसर में। ये कंप्रेसर ही इंजन को ठंडा रखता है, लेकिन टुकड़े फंसने की वजह से इसका टेम्परेचर 210 डिग्री पहुंच जाता है। इससे जेट फ्यूल आग पकड़ लेता है और पूरा इंजन उड़ जाता है, लेकिन तब भी बाकी बचे हुए तीन इंजन से सेफ लैंडिंग करवा दी जाती है।